अब बात करते हैं जमेर की जहां जिले के मांगलियावास थाना अंतरगत लेडी गाउं में एक साल पहले गर्ववती महिला की हत्या के मामले का मांगलियावास पुलिस ने रमिवार को खुलासा कर दिया है पुलिस ने हत्या के आरोपी पुडोसी प्रेमी को फी गिरफतार कर लिया है पूश्ताच में आरोपी ने बताया कि कहा सुने को लेकर आवेस में आकर धक्का दिया और सिर्म चोट लगने से उसकी मौत हो गई थी थाना पुर्वारी सुनील ताडा ने बताया कि मृतिका की सास कंचन पत्नी सिवकरण मेगवाल निवासी लीडी ने एक रिपोर्ट इस आसय की पेस्की थी कि वह ग्राम लीडी की रहने वाली है जो उसका पीहर है उसके दो पुत्र भी है इनमे कुल्दीप उर्फ बंटी गाउं के ही मदनलाल के माकान में अपनी पत्नी रेखा पुत्र सिधार्थ के साथ रहता है अपने पीहर के माकान के बाड़े में आती रहती थी उसका पुत्र कुल्दीप कमाने खाने के लिए गुजरात रहता है कुल्दीप ने रेखा के साथ करीब पांच वर्स पहले प् अगले दिन सुबह करीब 7 बजे होली के दिन कुछ बच्चे उसके घर पहुचे तो रेखाम्रित आवस्था में मिली थी मंगलियावास पुलिस ने प्रक्रण दर्च कर अनुसंधान समंदर सिंग भाटी स्टियम पिसांगन को सुपुर्द किया है अनुसंधान वा मृतका के पती कुलदीब के संदेह पर अनुसंधान सुरू किया गया था पुलिस अधिक्षक विकास सर्मा अत्रिक्स पुलिस अधिक्षक ग्रामेड वैभव सर्मा एवं बृत्ता दिकारी इसलाम खान को सुपर विजन में प्रक्रण की गंभीरता को देखते हुए आरोपी की तलास के लिए इसे स्टीम का गठन कर डिटेन किया गया था पूश्तास में पाया की रेखा पत्निक पुल्दीब का प्रेम विवा पांचवर्स पूर्ग हुआ था उसके बाद रेखा वा रेखराज पुत्रमुन्ना लाल मेगवाल के 27-8 महिनों से अवैस संबध थे इसी दोरान 28 मार्च 2021 को रेखा वा रेखराज के बीच रात्री करीब 11 बजे इनहीं बातों को लेकर फिर से कहा सुनी हुई थी इस पर रेखराज ने आवेस में आकर रेखा को जोड़दार धक्का दे दिया था इस तर रेखा का सिरघर के दिवाल की किनारी से टक्राने की कारण नीचे गिर गई था मौके पर इसकी मौत हो गई थी आरोपी ने वादात के कबोलने पर पुलिस ने गरववती महिला की हत्या की आरोप में रेखराज पुत्र मुनना लाल मेगवाल को गिरफतार कर लिया है पुलिस गिरफतार आरोपी को सोंबार कुन्यायले में पेस करीगी